दोस्तों, आप लोग को पता है कि मोदी जी अभी पोलैंड और यूक्रेन की यात्रा पर हैं। जब से यूक्रेन बना है तब से लेकर आज तक 1991 से लेकर आज तक मोदी जी पहले ऐसे प्राइम मिनिस्टर हैं जिन्होंने यूक्रेन की यात्रा की है। लेकिन यूक्रेन और रशिया के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, जो कि फरवरी 2022 से चल रहा है और आज लगभग ढाई साल बीत चुके हैं, और इस कॉन्फ्लिक्ट के बीच में हाल ही में उन्होंने रशिया की भी यात्रा की थी और अब वो यूक्रेन की यात्रा कर रहे हैं। तो क्या वाकई में अभी इंडियन जो फॉरेन डिप्लोमेसी है वो ये डिसाइड नहीं कर पा रही है कि हम लोग को रशिया की तरफ जाना है या फिर यूक्रेन की तरफ जाना है, या फिर हमारी स्ट्रेटेजी दूसरी है? क्या हम लोग डायलॉग डिप्लोमेसी को अपनाना चाहते हैं? इससे पहले इंडिया नॉन अलाइंड कंट्री रहा है। जिस समय सेकेंड वर्ल्ड वॉर था उस समय भी हमने नॉन अलाइंड होते हुए किसी भी देश का साथ नहीं दिया था। उसके बाद में जब रशिया और यूएसए के बीच में कोल्ड वॉर चल रहा था 44 से लेकर 1990 तक, उस समय भी इंडिया नॉन अलाइंड रहा था। तो ये बात तो तय है, दोनों देशों को ये पता है कि इंडिया नॉन अलाइंड इस बार रहने वाला है। वो ना तो रशिया की तरफ से बोलने वाला है ना यूक्रेन की तरफ से बोलना है। और इसका रिजल्ट ये निकला है कि आज रशिया भी उनका स्वागत कर रहा है और यूक्रेन भी स्वागत कर रहा है। लेकिन यूक्रेन को कई शिकायतें हैं जिनके बारे में आज हम लोग बात करने वाले हैं। चलिए दौरा किस तरह, किस तरह से हम लोग देखते हैं उसके बारे में जिक्र करते हैं। तो recently getting India into power, मतलब इंडिया जो है वो एक power play के तौर पर अपना रोल निभा रहा है। चाहे हम लोग बात करें Moscow की, चाहे हम लोग बात करें Kyiv की, लेकिन अभी सभी लोगों की नजरें जो है वो इंडिया की तरफ है। ये जो फोटो आप लोग पुतिन के साथ में देख रहे हैं, ये 8 जुलाई, आज से 3 सप्ताह पहले पुतिन के साथ में फोटो है और उसके 3 सप्ताह बाद में ये ज़ेलेंस्की के साथ में है। तो भारत क्या वाकई में डिसाइड नहीं कर पा रहा है या फिर इसका रीजन कुछ और है? आप लोग ध्यान से सुनिएगा। पुतिन क्या चाहते हैं? पुतिन के ऊपर कई सारे सैंक्शंस लगे हुए हैं, रशिया के ऊपर सैंक्शंस हैं। रशिया किसी भी देश को अपना ऑयल जो है वो एक्सपोर्ट नहीं कर पा रहा है, लेकिन केवल एकमात्र देश ऐसा है इंडिया जिसने रशिया के तेल को इंपोर्ट किया और इंपोर्ट करने के बाद उसी तेल को हमने रिफाइन किया और यूरोप के अंदर भिजवाया। लेकिन ज़ेलेंस्की का यह कहना है कि अगर आपने रशिया के तेल को इंपोर्ट करना बंद कर दिया तो रशिया की इकोनॉमी जो है वो बिल्कुल डाउन पर चली जाएगी और उसके बाद में हम रशिया को आसानी से हरा सकेंगे। लेकिन पुतिन कभी भी जो है वो इंडिया के साथ में रिलेशंस को खराब नहीं करेंगे। पहले कुछ फोटोग्राफ्स आप लोग देखिए। इस फोटोग्राफ में आप लोग देखेंगे कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहां पर हैं और बहुत सारा सिक्योरिटी गार्ड जो है वो इनके साथ में चल रहा है। ये पीछे जो आप लोग ट्रेन देख रहे हैं, ये एयरफोर्स वन, आप लोगों ने सुना होगा एक प्लेन का नाम, ये है rail one, rail force one, जो कि पोलैंड से इनको यूक्रेन तक लेके आई है।
मोदी जी की सिक्योरिटी इतनी जबरदस्त है आज यूक्रेन के अंदर कि इनका कोई भी बाल बांका नहीं कर सकता है। साथ ही में रशिया जो अटैक कर रहा था यूक्रेन के ऊपर, वो अटैक्स भी जो है वो रुक गए हैं क्योंकि मोदी जी वहां पर पहुंच गए हैं। उनको पता है कि अगर मोदी जी अगर पहुंचे हैं यूक्रेन के अंदर, हमने अटैक जारी रखा है तो इसका नेगेटिव इंपैक्ट जो है वो रशिया के ऊपर हो सकता है, इसलिए जो अटैक्स थे यूक्रेन के ऊपर वो भी रुक गए। जैसे ही पोलैंड और यूक्रेन के अंदर पहुंचे हमारे प्रधानमंत्री, उसके बाद में वहां पर जो इंडियन सिटीजन्स हैं उन्होंने भव्य स्वागत किया, यहां तक कि पैर छूकर भी उनका स्वागत जो है वो किया गया। इसके बाद में यूक्रेन के जो राष्ट्र अध्यक्ष हैं ज़ेलेंस्की, उनके साथ में जगह जगह यहां पे आप देखिए एक चेहरे के ऊपर अजीब सी खामोशी है। ज़ेलेंस्की जो है वो एक अजीब सी खामोशी लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के साथ में घूम रहे थे, उनका स्वागत कर रहे थे, लेकिन वो कुछ कहना चाहते थे। उन्होंने क्या कहा अभी हम लोग उसके बारे में बात करेंगे। मोदी जी पहुंचे महात्मा गांधी जी के स्टेच्यू की तरफ, वहां पर नमन किया और ये कहा कि हमारी जो नीति रही है वो शांति की रही है, हमेशा पीस की तरफ हम लोग गए हैं। तो आज भी हम लोग यही चाहते हैं कि रशिया और यूक्रेन एक पीस ट्रीटी की तरफ बढ़ जाए और दोनों देशों के अंदर शांति हो, क्योंकि दोनों देशों के जो नागरिक हैं वो इसका जो है वो खामियाजा भुगत रहे हैं। एक गौर फरमाइएगा आप लोग, जितने जो ऑफिसर्स हैं वो आपको सूट बूट में दिखाई देंगे, लेकिन ज़ेलेंस्की देखिए शुरुआत से लेकर अब तक इस एक फॉर्मल ड्रेस के अंदर हैं। उन्होंने एक टी शर्ट डाला हुआ है और लोअर है और इस तरीके से वो एक राष्ट्र अध्यक्ष का रोल निभा रहे हैं। तो बहुत सीरियसली जो है वो इस मैटर को ले रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी अकेले नहीं गए हैं, आप लोग देख सकते हैं कि यहां पर एस जयशंकर साहब जो है इस तरफ बैठे हुए हैं और अजीत डोभाल जो है, जो कि हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं, वो भी उनके साथ में गए हैं। तो बातचीत यहां पर हो रही है। ये बातचीत कहां पर हो रही है? एक मीटिंग जो है वो कंडक्ट करवाई गई थी, जहां पर मोदी जी ये कह रहे थे कि इस बार नेशनल असेंबली जो आपकी है वहां पर मैं संबोधन देने वाला हूं, मतलब स्पीच जो है वो प्रधानमंत्री मोदी जी देंगे, देंगे क्योंकि नेशनल डे जो है वो यूक्रेन सेलिब्रेट कर रहा है। इसका रशिया विरोध कर रहा है कि रशिया को यह लगता है कि अगर हमारे खिलाफ कोई वर्डिंग्स जो है मोदी जी ने वहां पर रख दिए तो आज जो हमारे रिलेशंस इंडिया के साथ में है वो खराब हो सकते हैं। लेकिन देखना यह होगा कि क्या वाकई में मोदी जी रशिया के लिए कुछ वर्डिंग जो है वो कहते हैं। मोदी जी जैसे ही वहां पर पहुंचते हैं तो गिफ्ट देते हैं यूक्रेन को कि आपके जितने भी लोग घायल हुए हैं, आपको अगर हॉस्पिटल की जरूरत है तो हम लोग यहाँ पे प्रोवाइड करवाते हैं आपको। Gift from the people and government of Republic of India, हमारी तरफ से गिफ्ट है। मेडिकल इक्विपमेंट्स आपको दिए हैं, कई आईसीयूज जो इक्विपमेंट होते हैं वो वहां पर हम लोग गिफ्ट करके आए हैं। क्या रिजल्ट रहता है वो तो भविष्य बताएगा, लेकिन आप लोगों के लिए अगर आप लोग पॉर्न एडिक्शन में हैं तो इसका सेकंड फेज हमने लॉन्च किया है। हंड्रेड डेज का ये चैलेंज इस बार रहने वाला है। तीन लेवल्स में हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं और बहुत मेहनत इसके अंदर लगने वाली है। हंड्रेड डेज का मीन्स आप लोग समझते हैं लगभग साढ़े तीन महीने लगातार आपको सेशंस देना, इतनी सारी टेक्निक्स आपको समझाना, साइकोलॉजिकल इंपैक्ट आपको समझाना, और खास बात है कि इस बार प्रॉब्लम सॉल्विंग सेशंस आप लोगों के साथ में रहने वाले हैं।
सिक्स सितंबर से, 6 सितंबर से हमारी क्लासेस शुरू होने वाली है। उससे पहले अगर आप लोग ज्वाइन करेंगे तो आपको फ्लैट 50% और एक्स्ट्रा 30% डिस्काउंट अवेलेबल होगा। चैलेंज कूपन कोड आप लोग को यूज करना है। आप लोग चाहें तो 75 टेक्निक्स और उसके साथ में 100 टेक्निक्स दोनों कंबाइन करके 175 टेक्निक्स का एक कॉम्बो जो है आप लोग ले सकते हैं। आप लोग ऐप को जरूर विजिट कीजिएगा। जीके जीएस का भी हमारा एक बैच चल रहा है 10,000 एमसीक्यू। रिसेंटली मैंने एक न्यूज कवर की थी आप लोगों के लिए। यह हुआ था कि यूक्रेन जो है वो रशिया के अंदर पहुंच चुका है और अब तक लगभग 6 लाख जो ट्रुप्स हैं उनको पूरी तरीके से खत्म कर दिया है यूक्रेन ने। मतलब यूक्रेन वेपन्स का जबरदस्त यूज कर रहा है और रशिया के बहुत सारे सोल्जर जो है वो खत्म कर दिए हैं। लेकिन यूक्रेन ने हाल ही के अंदर क्या किया है कि वो रशिया के कुछ जो ब्रिज हैं, जैसे यहां पे हम लोग कह सकते हैं कि Ukraine destroyed second bridge, second के बाद थर्ड ब्रिज जो है वो डिस्ट्रॉय कर रहा है। उसके बाद में वो आगे और बढ़ रहा है। वहां के कई सारे सिटीजन जो है रशिया के वो वहां से डिस्प्लेस्ड हो चुके हैं, अपनी जगह छोड़कर जा चुके हैं। तो यहां पर एक जगह मैं आप लोगों को मैप के अंदर दिखाता हूं कि यूक्रेन कुर्स्क जो है वो आ चुका है। अब यहां पर एक न्यूक्लियर पावर प्लांट है। रशिया का यह कहना है कि अगर न्यूक्लियर पावर प्लांट के ऊपर अटैक किया गया तो उससे बहुत बड़ी हानि जो है वो रशिया को होगी। इसमें जो व्लादिमीर पुतिन है, इनके खुद के देश में ही कई सारे लोग जो है इनके विरोध के अंदर बोलना शुरू कर चुके हैं, क्योंकि लगभग 92 विलेजेस जो है, 92 बानवे जो गांव हैं वो यूक्रेन ने अपने अधिकार क्षेत्र के अंदर कर लिए हैं और पुतिन को ये चीज बर्दाश्त नहीं हो रही है। अब देखिए यहां पर मैं आप लोगों को एक चीज बताता हूं। जैसे ही मोदी जी पहुंचते हैं यूक्रेन के अंदर तो जेलेंस्की क्या कहते हैं? जेलेंस्की ये कहते हैं कि पहले तो आप जो है वो रशिया से ऑयल का इंपोर्ट करना बंद कर दीजिए, पहली बात। दूसरी बात, अगर आप रशिया का साथ देंगे तो हम पे हमले होते रहेंगे, हमारे लोगों के ऊपर हमले होते रहेंगे। मतलब नाराजगी व्यक्त कर रहे हैं कि आप रशिया का साथ देना बंद कर दीजिए। तो जिस तरीके से नाराजगी जाहिर की है जेलेंस्की ने, उस तरीके से यह लगता है कि कहीं ना कहीं इंडिया जो है उसको बैलेंस करने की कोशिश करेगा। इसका जवाब एस जयशंकर साहब ने दिया था कि हम लोग ऑयल को इंपोर्ट जो बंद है वो इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि हम लोग यहां पर मार्केट की तरह उसको देख रहे हैं, ना कि एक वॉर की तरह कि यूक्रेन और रशिया का जो वॉर चल रहा है उसमें हम लोग नहीं जा रहे हैं। हम लोग तो मार्केट के सिनेरियो से देख रहे हैं कि कहां से हमको कम दाम के अंदर ऑयल मिल रहा है, ताकि इससे हमारी इकोनॉमी जो है वो बूम करेगी और हम लोग इसी ऑयल को किसी दूसरे कंट्री को बेच सकेंगे। हम लोग इस नजरिए से देख रहे हैं, ना कि रशिया और यूक्रेन के कॉन्फ्लिक्ट। जैसे एस जयशंकर जो है उन्होंने बहुत बेहतरीन जवाब जो है वो इसके ऊपर दिया था। ठीक है, अब देखिए प्रॉब्लम कहां पर है। क्या इंडिया जो है वो यूक्रेन की तरफ है या रशिया की तरफ है? इंडिया ये चाहता है कि हम लोग पीस ट्रीटी साइन करें और ये पहली कोशिश नहीं है, इससे पहले भी कई कोशिशें जो है वो इंडिया ने की है। देखिए भारतीय जो प्रधानमंत्री है नरेंद्र मोदी जी, वो फर्स्ट एवर विजिट उनकी बनी है यूक्रेन के अंदर, वो पहले प्रधानमंत्री हैं। दिसंबर 1991 के अंदर यूक्रेन इंडिपेंडेंट हुआ था और दोनों देशों के बीच में, इंडिया और यूक्रेन के बीच में जनवरी 1992 से दोनों के बीच में डिप्लोमेटिक रिलेशन जो है वो मेंटेन होना शुरू हो गए थे। इससे पहले कुछ सप्ताह पहले ही 8 और 9 जुलाई को India India ने विजिट किया था रशिया को, और उसके बाद में ही हमने अब विजिट किया है यूक्रेन को। अब बेसिकली इसको कहा क्या जाए, इसको एक वर्ड जो है वो दिया जा रहा है डायलॉग एंड डिप्लोमेसी। तो डायलॉग एंड डिप्लोमेसी हम लोग कह रहे हैं कि बातचीत करेंगे और इसको बातचीत से हम लोग हल करेंगे। India ये चाहता है कि पुतिन और जेलेंस्की जो है वो आपस में बातचीत से इस मसले को सुलझाए। Russia was not part of the Ukraine summit in Switzerland. Switzerland के अंदर जो मीटिंग हुई थी वहां पर रशिया ने पार्टिसिपेट नहीं किया था, लेकिन India ने हर बार पार्टिसिपेट किया है पीस ट्रीटी के अंदर या पीस समिट्स के अंदर, जो कि शुरू हुई थी कोपेनहेगन से, उसके बाद में जेद्दा, रियाद, दावोस और फिर बुर्ज स्टॉक से यहां पर कई हर बार जो है वो India ने पार्टिसिपेट किया है कि कैसे भी करके India ये सक्सेसफुल दिखाने में कामयाब हो जाए कि हमने पीस ट्रीटी जो है वो रशिया और यूक्रेन के बीच में साइन करवा दी है। इससे India की इमेज जो है वो पूरे विश्व के सामने जबरदस्त बनेगी। आज देखिए India एकमात्र कंट्री ऐसा है जो कि दोनों लोगों से बात कर रहा है। जैसे हम लोग कहते हैं कि India के अंदर जब शादी संबंध होते हैं, जो लड़की वालों से और लड़कों वालों से दोनों से बातचीत करता है, वो India के अंदर ऐसा पाया जाता है, है ना, वो मीडिएटर होता है। वैसा ही मोदी जी कर रहे हैं कि कैसे भी करके ये पीस ट्रीटी जो है वो दोनों कंट्रीज के बीच में क्या हो जाए, साइन हो जाए और युद्ध जो है वो रुक जाए। ठीक है, अच्छा, बेसिकली पार्लियामेंट जो है उसको भी संबोधित करेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, लेकिन बस देखना होगा कि क्या वहां पर रशिया के लिए कुछ वर्डिंग जो है वो कहे जाएंगे या फिर रशिया की बिना बात किए हम लोग वहां पर जो है अपनी प्रेजेंस को दिखाएंगे। जेलेंस्की ये चाहते हैं कि हम लोग रशिया का पक्ष ना लें। अब देखिए कि आप लोगों के मन में एक सवाल होगा, यूएसए कहां गया? यूएसए बड़ा बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहा था, यूक्रेन की मदद कर रहा था, लेकिन इस समय वो कहां पर है? देखिए इस समय वो यूएसए जो है वो अपने पॉलिटिक्स के अंदर बिजी है, वो अपने प्रेसिडेंट्स के जो इलेक्शंस होने जा रहे हैं अब नवंबर 2024 के अंदर होंगे, उसके अंदर वो बिजी है, इसलिए वो यूक्रेन या फिर रशिया किसी पर भी ध्यान नहीं दे रहा है। With the US elections due in November, the Joe Biden administration is too distract toward its domestic politics, यानी कि उसकी जो अपने घरेलू जो राजनीति है, डोमेस्टिक जो पॉलिटिकल फ्रंट है, वहां पर वो काम कर रहे हैं। और इस बीच में चाइना है और India है, वो दोनों मिलकर एक रोल अदा कर रहे हैं, player to play a role in the global geopolitics power play. तो अभी चाइना और India एक power play जो है वो उसका रोल निभा रहे हैं। अब देखिए चाइना जो है उसने अरबों रुपए भेजे हैं रशिया के अंदर, बहुत सारा पैसा जो है वो भेजा है। India भी मदद कर रहा है। यूक्रेन इस बात से बड़ा नाखुश है कि कहीं ना कहीं हमको बड़ा इससे नुकसान, नुकसान जो है वो हो सकता है। आप लोगों का क्या मानना है कि क्या वाकई में India डिसाइड नहीं कर पा रहा है या फिर India की फॉरेन पॉलिसी जबरदस्त है? देखिए मेरा तो यह मानना है कि India ने जिस तरीके से अपनी फॉरेन पॉलिसी को एस्टेब्लिश किया है पूरे वर्ल्ड के सामने ग्लोबल लेवल पर, वो जबरदस्त है, उसका कोई मुकाबला ही नहीं है। आज दोनों देशों के साथ में बातचीत करना और दोनों देशों के साथ में हमेशा डिप्लोमेटिक रिलेशन जो है वो मेंटेन करना ये हर किसी के बस की बात नहीं है। और मोदी जी का दोनों जगह भव्य स्वागत हो रहा है। और क्या चाहिए हमको इस डिप्लोमेसी के अंदर, बहुत जबरदस्त तरीके से हमने जो है वो रोल निभाया है। चलिए आप लोग हमारे सेकंड एडिशन के साथ में जरूर जुड़िएगा। सेकंड एडिशन के अंदर हम लोग 100 डेज का चैलेंज लेके आ रहे हैं। इसको आप लोग अगर एक बार कंप्लीट करेंगे तो वाकई में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप जीवन के अंदर क्या-क्या हासिल कर सकते हैं। आज ही एप्लीकेशन को विजिट कीजिएगा, चैलेंज कूपन कोड यूज कीजिएगा, क्योंकि हमारी ये, ये जो क्लासेस हैं वो 6 सितंबर से शुरू हो रही हैं। उससे पहले अगर आप लोग ज्वाइन करेंगे तो फ्लैट 50% और एक्स्ट्रा 30% डिस्काउंट आप लोग को अवेलेबल होगा। कॉम्बो के साथ में भी आप लोग जा सकते हैं, क्योंकि 75 टेक्निक्स तो आप लोग को मिलेंगी ही, साथ में 100 टेक्निक्स भी आप लोग को मिल जाएंगी कि कम से कम आप कैसे भी करके इस एडिक्शन से बाहर निकले। 10,000 एमसीक्यू जो कि जीके जीएस के लिए है, वन डे एग्जाम्स के लिए है, आप लोग इसको जरूर ज्वाइन कीजिएगा। 4 बजे डेली 4 पीएम जो है हमारे लाइव क्लास होती है। चलिए मिलते हैं आप लोगों से अगले सेशन में, तब तक धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद।